सवाल हमारा यही है कि इंसान जो है वो शाकाहारी है या मांसाहारी है। तो भाई साहब, इंसान शाकाहारी है या मांसाहारी है, इसको समझने के लिए हमें पता होना चाहिए कि ये शाकाहारी और ये मांसाहारी ये क्या होता है। अगर आपको आता है तो आप आसानी से समझ जाइएगा, अगर आपको नहीं आता है तो आपको थोड़ा सा कठिन होगा। लेकिन शाकाहारी और मांसाहारी का वीडियो मैंने ऑलरेडी बना रखा है, तो आप सर्च मारकर देख सकते हैं। और आपको सर्च क्या मारना है, मारना यह है कि शाकाहारी और मांसाहारी किसे कहते हैं बाई पप्पू भाई, ये मारिएगा तो आपको यूट्यूब पर मिल जाएगा, ठीक है। तो भाई साहब, इंसान शाकाहारी है या मांसाहारी है, यहाँ पर गौर कीजिए। शाकाहारी में आसानी से आपको पता भी होगा कि जो पेड़ पौधे से प्राप्त भोजन को केवल और केवल खाते हैं उनको कहते हैं शाकाहारी, और मांसाहारी में केवल और केवल जो मांस खाते हैं उनको कहते हैं हम मांसाहारी। तो यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, आप सबको आसानी से दिख भी रहा होगा। और मैंने अभी भी आपको क्या बताया, यही बताया कि शाकाहारी में केवल और केवल साग सब्जी को खाएंगे, मतलब केवल और केवल जो पेड़ पौधे से प्राप्त भोजन को खाएंगे उनको कह रहे हैं हम शाकाहारी। तो यहाँ पर साग सब्जी फल अनाज और घास आदि, आदि कहने का मतलब कि अभी आप और ले सकते हैं। तो यहाँ पर ये जो चीज़ें आपको दिख रहे हैं, साग सब्जी फल अनाज और घास, ये सभी के सभी पेड़ पौधे से प्राप्त होती हैं और इन इनको ही जो केवल और केवल खाएंगे उनको हम कहेंगे शाकाहारी। तो इनको कौन खाते हैं, तो इनको भाई साहब बकरी खाते हैं, गाय खाते हैं, भैंस खाते हैं, घोड़ा खाते हैं, हाथी खाते हैं। तो वो जो हाथी घोड़ा भैंस बकरी ये सब क्या है, ये शाकाहारी है, ठीक है। ये शाकाहारी क्यों है, क्योंकि ये साग सब्जी फल अनाज घास खा रहे हैं और ये सभी के सभी पेड़ पौधे से प्राप्त होते हैं, ठीक है। तो आदि है, इसका मतलब अभी आप और ले सकते हैं, ठीक है। और भाई साहब मांसाहारी में आपको ये चीज़ ख्याल रखना है, बेसिकली मैं बता क्यों रहा हूँ, क्योंकि आपको समझना ये है कि इंसान शाकाहारी है या मांसाहारी है, तो समझने के लिए आपको समझना ही पड़ेगा। और मांसाहारी में आपको याद रखना है कि जो केवल और केवल मांस खाएगा उसे हम कहेंगे मांसाहारी। तो भाई साहब मांस कौन खाता है, हम लोग केवल मांस खाते हैं? नहीं खाते, केवल मांस, जी हाँ, केवल जो मांस खाएंगे उनको कहेंगे मांसाहारी। जैसे में आपने कभी शेर का नाम सुना है, शेर, चीता, बाघ, और आपने सांप का भी नाम सुना होगा, ये सभी के सभी हमारे मांसाहारी है। ये मांसाहारी क्यों है, क्योंकि ये मांस केवल और केवल खाते हैं। तो शाकाहारी में आपको याद रखना है कि जो पेड़ पौधे से प्राप्त भोजन को केवल और केवल खाएगा उसको शाकाहारी कह रहे हैं, और मांसाहारी में जो केवल मांस खाएगा। तो यहाँ पर देखा जाए तो इंसान केवल और केवल पेड़ पौधे से प्राप्त भोजन को नहीं खाता है, कभी ना कभी तो वो मांस खाता ही है। या देखा जाए तो इंसान केवल और केवल मांस नहीं खाता है, कभी ना कभी तो वो साग सब्जी फल खाता ही है।
इसलिए इंसान ना ही शाकाहारी है और ना ही मांसाहारी है। ये केवल और केवल इंसान जो है हमारे, ये sarvahari हैं, ठीक है। ये sarvahari इंसान क्यों है? क्योंकि इंसान हमारे मांस भी खाते हैं और पेड़ पौधे से प्राप्त भोजन को भी खाते हैं, मतलब साग सब्जी भी खाते हैं और मांस भी खाते हैं, इसलिए इंसान हमारे क्या है, sarvahari हैं। ओके, तो यहाँ पर मैंने आसानी से लिख रखा है, आपके सामने ये प्रश्न है और यहाँ पर मैंने उत्तर भी लिख रखा है। क्या है कि इंसान शाकाहारी है या मांसाहारी है? तो यहाँ पर मैंने लिख रखा है कि ना ही इंसान शाकाहारी है और ना ही मांसाहारी है, ये क्या है, sarvahari है। तो ये आपको जवाब मिल गया होगा। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में भी आया होगा। अगर आपको नहीं भी समझ में आया होगा तो भाई साहब नीचे जरूर लिखिएगा। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।